अगर आप खतरनाक टाइप के एक्शन सिनेमा के सच्चे फैन हो ना तो एक नाम आपने पक्का सुना होगा, john wick. भाई साहब ये इंसान नहीं है, लिटरली मशीन बन चुका है। बिल्कुल दया नहीं दिखाते सामने वाले को चीरफाड़ करने में। इनकी फिल्मों में ऐसे सीन्स होते हैं जिनको देखते टाइम दिमाग में बस एक ख्याल आता है, अरे नहीं यार ऐसे कैसे कर सकता है कोई। और सेम यही चीज कल मेरे साथ हुई इस फिल्म के नए पार्ट को देखते टाइम। आंखें खुली की खुली रह गई, मुंह फटा का फटा रह गया भाई साहब। john wick chapter 4, यकीन मानिए ये इस फ्रेंचाइज का सबसे ज्यादा किलर, धांसू, नो नॉनसेंस, काफी ब्लडी टाइप का एक्सपीरियंस होने वाला है। देखो इन शॉर्ट आप john wick को मौत का एजेंट बोल सकते हो, सिंपल। जैसे इंश्योरेंस वाले घर में घुस के आपको एलआईसी बेच के जाते हैं, ठीक वैसे ही john wick गली गली में मौत बांटते हैं। जहां से ये बंदा गुजर गया समझ लो कोई ना कोई बेचारा पक्का मर गया। लेकिन इस बार कहानी में ट्विस्ट है क्योंकि john wick फिलहाल खुद की जिंदगी बचा के भाग रहे हैं because इनके पीछे एक दूसरा राक्षस पड़ गया है। इट देखिए आपने, अगर हाँ तो ये चेहरा जिंदगी में नहीं भूल सकते आप। लेकिन कभी सोचा ये मेकअप हट जाए तो पीछे से कौन निकलेगा? अरे अपने john wick का दुश्मन बॉस, फिल्म का विलन शिकारी। ये john wick का शिकार करना चाहते हैं, बदले में अंडरवर्ल्ड का ताज इनके सिर पे होगा। लेकिन जैसा द लेजेंड सलमान भाई ने काफी पहले ही एडवाइस किया था, आप डेविल के पीछे डेविल आपके पीछे, टू मच फन। तो बस john wick सलमान भाई की बात मान लेते हैं और अपने इट के जोकर से दूर भागने की जगह खुद उसके सामने आके खड़े हो जाते हैं। क्या सोच रहे हैं? वही जो मैं सोच रही हूँ। जी हाँ, जंग तो होने वाली है, वो भी ऐसी कि आपकी आंखों का रंग कुछ मिनट्स के लिए सफेद से लाल हो जाएगा। पार्टी शुरू होने वाली है, ग्लास तैयार रखिए खून पीने के लिए। फटाफट से आपको तीन रीजन बता देती हूँ जिस वजह से आपको ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए। गलती से भी इसको मिस करने की गलती मत करना, दोबारा मौका नहीं मिलेगा। रीजन नंबर वन, ये फिल्म एकदम प्योर है, कोई मिलावट नहीं है इसमें, समझे? एक्शन एक्शन एक्शन, बस ये तीन चीजें मिलेंगी पूरे पौने तीन घंटे आपको। बॉलीवुड फिल्में देखकर अपने को आदत हो गई है हर एक्शन सीन के बीच में रोमांस, इमोशन और डायलॉग बाजी की, लेकिन john wick 4 में ब्रेक लेने का टाइम ही नहीं मिलेगा। एक सीन खत्म होगा तो वो अगले की शुरुआत कर देगा। फिल्म की स्टार्टिंग से एंड सीन तक सब कुछ एक्शन है। रीजन नंबर टू, किसी हॉलीवुड फिल्म को आपने दो घंटे चालीस मिनट तक लंबा देखा है आज तक? नॉर्मली एक डेढ़ घंटे में ये सब कुछ निपटा देते हैं हमेशा। बॉस john wick कब शुरू हुई कब खत्म हुई आपको लिटरली पता ही नहीं चलेगा। फिल्म इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्वॉल्विंग है कि आप सीधा खत्म होने के बाद जब टाइम देखोगे तो शॉक्ड रह जाओगे। इतना फास्ट स्क्रीन प्ले कि एक मिनट एक सेकंड की तरह महसूस होगा आपको। john wick की दुनिया को बनाने में इतने नए नए वेपन्स हैं और खूब सारे मजेदार कैरेक्टर्स हैं कि आप अंदर खो जाओगे, बाहर निकलने का मन ही नहीं करेगा। और रीजन नंबर तीन, सबसे खास सबसे स्पेशल फिल्म को बनाने का तरीका उर्फ डायरेक्शन। भाई कहाँ से सोचते हो ऐसे स्टंट्स और खतरनाक टाइप के सीन्स। जबरदस्त इमेजिनेशन विद रियल लाइफ से भी ज्यादा रियल Keanu Reeves की पावरफुल परफॉर्मेंस। भाई साहब कैमरामैन का क्या हाल हुआ होगा इस फिल्म को शूट करते वक्त, मैं तो यही सोच के घबरा गई हूँ। वो बंदा नॉर्मल हालत में तो नहीं होगा पक्का। आजकल जमाना है मशीन गन्स, बॉम्ब ब्लास्ट और हवा में एरोप्लेन फाइट्स का। ऐसे में Keanu Reeves का हैंड टू हैंड एक्शन, वो भी ऐसा कि हर सीन जितनी बार देखो हमेशा नया लगे, डिफरेंट लगे।
इसके लिए डायरेक्टर की क्रिएटिविटी को क्रेडिट देना मत भूलना। कुछ सीन्स तो ऐसे भी आएंगे जब आप सीट पे चढ़कर ताली मारोगे, सीटी बजाओगे। तो बॉस मेरी तरफ से John Wick Chapter 4 को मिलेंगे पांच में से पूरे पांच स्टार्स। सॉरी मैं इसमें एक भी गलती नहीं ढूंढ सकती, परफेक्ट Action thriller. एक स्टार जबरदस्त स्टोरी टेलिंग, एक्शन मूवीज में स्टोरी का क्या काम, ये सवाल अब मत पूछना। दूसरा हार्ट बीट्स बढ़ाने वाला डायरेक्शन, स्पेशली कैमरा एंगल कुछ सीन्स में हिला देगा आपको। तीसरा Keanu Reeves के लिए स्टैंडिंग ओवेशन। वैसे बाकी कास्ट भी बढ़िया है, एक्टिंग कमाल है, बिल भैया ने भी अपनी जगह बना ली। चौथा एक्शन स्टंट्स कमाल के हैं, हैंड टू हैंड बैटल में इससे ज्यादा मजा मुझे कभी नहीं आया। और आखिरी स्टार इतनी सीरियस डार्क थीम पे बेस्ड होने के बावजूद फिल्म कुछ सीन्स में हंसा के चली जाएगी आपको, ये चीज कमाल है यार, राइटिंग जिंदाबाद। बॉस मैं तो एक बार फिर से जाने वाली हूँ थिएटर दोबारा इसको एक्सपीरियंस करने, जो मैंने देखा है कम से कम सात दिन मेरी आंखों से नींद उड़ने वाली है। अगर आपको भी नींद से प्यार नहीं है और मौत से डर नहीं लगता साहब, तो फटाफट टिकट बुक करो, भूल मत जाना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.